हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास प्रोग्राम jyotish gyan में। मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, लगातार हम आपको बता रहे हैं कि मार्च के मंथ को आप कैसे बेहतर बना सकते हैं अपनी राशि अनुसार उपाय अपनाकर। तो आज भी हम आपको यही जानकारी देंगे और ये जानकारी आपको देने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साथ the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. आइए उनका स्वागत करें। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, बात करेंगे मकर राशि के लिए। मार्च के महीने को अच्छा बनाने के लिए मकर राशि के जातक अपनी राशि अनुसार क्या विशेष उपाय अपनाएं?
जी। आइए दर्शकों बात करते हैं मकर राशि और मार्च का महीना। अब सभी के लिए अलग-अलग बतानी पड़ती हैं, कुछ बातें रिपीट भी करनी पड़ती हैं, इसलिए जो दर्शक हमें सुन रहे हैं कुछ रिपीट बातें भी आपको सुननी पड़ती हैं, उसके लिए क्षमा चाहते हैं, लेकिन हमारी मजबूरी है, हर राशि के लिए हमें कुछ बातों को रिपीट करना ही पड़ता। आप देखिएगा, ये उपाय महिला हो पुरुष हो कोई भी कर सकते हैं। मार्च के महीने में आपको डबल डबल उपाय हो जाएंगे। हमें महाशिवरात्रि से संबंधित विशेष उपाय करने हैं, भोलेनाथ से संबंधित, और उधर हमें होलिका से संबंधित विशेष उपाय करने हैं। होलिका की रात्रि सिद्धियों की रात्रि है, सिद्धियों को देने वाली है, इसलिए हम उन उपायों को भी बताएंगे आपको। महाशिवरात्रि के उपाय भी आपको विशेष बताएंगे। इसलिए हम चाहते हैं कि आप अपनी राशि से संबंधित इस महीने हम आपको बड़े चमत्कारिक और छोटे-छोटे उपाय बताने वाले हैं। नोट डाउन आप कर सकते हैं। अब एक चीज़ और ध्यान लें, आप कैसे पहचानें कि आपकी राशि मकर है, है ना। बहुत आसान सा तरीका है। आप अपनी जन्म पत्रिका को खोल लें या मोबाइल पे या कंप्यूटर पे अपनी जन्म पत्रिका बनावें, date of birth, time, A M P M में सारा लिख करके क्लिक करेंगे, ऑप्शन में जाएंगे तो कुंडली बन करके सामने आ जाएगी। आप देखिएगा च चंद्रमा, अगर चंद्रमा के बाजू में या चंद्रमा जिस खाने में लिखा हो वहाँ टेन नंबर लिखा है, चंद्रमा के संग ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं भी उसी खाने में, लेकिन टेन नंबर लिखा होना चाहिए। अगर टेन नंबर चंद्रमा के साथ लिखा है तो आपकी मकर राशि है। ये सिंपल सा तरीका है। पूर्ण विवेचन के लिए आप हमारा विशेषांक देख सकते हैं, कैसे जाने अपनी राशि और लग्न को, वो आप यूट्यूब पे देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। कंफर्म आपकी राशि मकर है। जिन लोगों के पुकारते नाम से उनकी राशि मकर आती हो वो भी इन उपायों को कर सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता आपको, तो वहाँ मजबूरी हो जाती है। वहाँ तो फिर जो नाम से आपको लोग पुकार रहे हैं उसी नाम से संबंधित आप अपनी राशि के उपाय कर लिया करें।
अब हमें क्या उपाय करना है? उपाय से पहले एक संदेश और दे देता हूँ। विशेष प्रकार का आध्यात्मिक महापूजन विगत वर्षों से हम करते आ रहे हैं। होली के बाद, यानी कि जब आप होली मना लें उसके बाद हम डेट अनाउंस करेंगे कि किस तारीख में और कहाँ पर यह आध्यात्मिक महापूजन होने वाला है। इसके लिए किसी भी तरह का रजिस्ट्रेशन चार्ज या शुल्क दे नहीं होता है, ये सब कुछ आपके लिए निःशुल्क होता है, आप ही की प्रेम भाव से ये सब होता है। आप कितने लोग आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, जैसे हमेशा आप लिखवाते हैं अपना नाम नंबर, तो हमारे संस्थान में आप जब भी हमारा ये कार्यक्रम सुने उसके बाद आप अपना नाम नंबर लिखवा दें। आप लिखवा ज़रूर दें, आना ना आना वो वक्त की बात होती है, मैं भगवान की क्या इच्छा है। अब देखिएगा हमें उपाय क्या करने हैं। शनिवार की सुबह आप क्या करें, वैसे तो बहुत सारे उपाय मैं पिछले महीने भी आपको बताए, सालों से बताता आ रहा हूँ। शनिवार की सुबह सुबह आप पीपल के दर्शन करके आएँ। जिनकी मकर राशि है वो सुबह सुबह स्नान आदि करके, या जैसे बहुत लोग होते हैं भाई आसपास पीपल नहीं है, ड्यूटी पर जाते समय या कहीं भी किसी काम से जाते समय प्रयास करें कि शनिवार के दिन दिन छिपने से पहले हम एक बार पीपल को प्रणाम ज़रूर करके आए, जिनकी मकर राशि है, ये ध्यान रखिएगा आप। तीन शनिवार, दो शनिवार या चार शनिवार हम ज़रूर करें। आगे बढ़ते हैं। शनि स्तोत्र हम ज़रूर पढ़ सकते हैं, शनि का बीजात्मक मंत्र हम पढ़ सकते हैं, और साथ में यदि आपको काली गाय दिख जाए, शनिवार के दिन आपको काली गाय दिख जाए या कहीं आसपास हो, तो जो भी आप खिला सकते हैं, केला या कोई भी ऐसी चीज़ जो गऊ खाती हैं, रोटी, कोई भी ऐसी चीज़, शुद्ध साफ चीज़ आप गौ माता को ज़रूर खिलाएं। काली गाय मिल जाए तो शनिवार के दिन बहुत शुभ माना जाता है, बहुत अति उत्तम माना जाता है। प्रयास करें आप शनिवार के दिन एक छोटा सा उपाय मैं आपको और बता रहा हूँ। हालांकि बहुत लोग काजल लगाते हैं, बहुत लोग काजल नहीं लगाते हैं, तो शनिवार के दिन आप प्रयास करें काजल लगा लें। महिलाएं तो लगा ही सकती हैं ना काजल, बच्चों को भी हम काजल लगा सकते हैं। और यदि आपको लगता है भाई आंख में तो हम अंजन नहीं लगाएंगे, काजल नहीं लगाएंगे, तो आप एक काम छोटा सा ज़रूर करें कि एक ब्लैक पेपर ले लें, ब्लैक पेपर, छोटा सा ब्लैक पेपर ले लें और उस ब्लैक पेपर के ऊपर काजल की एक बिंदी लगा करके और उसको पर्ची को मोड़ करके आप अपनी पॉकेट में रखें, महिलाएं पर्स में रखें, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। काजल की डिब्बी किसी को उस दिन हम गिफ्ट कर सकते हैं, है ना, इससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और एक चीज़ और बताएं हम आपको, आपके बहुत काम आएगी ये।
अब जैसे हमने बताया कि मकर राशि का जो नंबर होता है वो दस नंबर होता है, ओके। तो आपने क्या करना है, कम से कम कम से कम दस रुपये, अधिकतम सत्तर रुपया, दस या सत्तर रुपया आप किसी को डोनेट ज़रूर करें। ऐसे लोगों को दीजिए जिनको ज़रूरत है। ऐसे बहुत लोग होते हैं, हमें खुद में लगता है कि इस आदमी को वास्तव में नीड है, उनकी हेल्प करें। इस बहाने आप अपने उपाय के बहाने किसी की हेल्प कर दें और यही हमारी आवाज़ सुन कर के अगर करोड़ों लोग ऐसा कुछ करते हैं तो कहीं ना कहीं करोड़ों लोगों की हेल्प हो जाती है। देखो, किसी के देने से खजाने नहीं भरते, लेकिन ये नियत को सलाम होता, तो आपसे जितना बने आप ज़रूर करें। अब मकर राशि के लिए हमने काली चीज़ बताई, या पर्ची के ऊपर लिख करके रख लें, काजल लगा करके जेब में रख लें और बाद में वो पर्ची कहीं भी ऐसे जुर्मुर करके पेड़ में, गमला में कहीं भी डाल दें, कोई दोष नहीं है, किसी तरह का कोई दोष नहीं है। और यदि आपके घर में शनिवार के दिन आपको पता है कि चिड़िया आती है, बहुत घरों में नहीं भी चिड़िया आती हैं, अगर आपको लगता है आपके घर में चिड़िया आती है या आजू बाजू में कोई पार्क है, तो कोई भी दाना जो चिड़िए खाती हैं, बाजरा हो, कोई भी दाना, उसमें थोड़ा काला तिल मिला लें, तो चींटियों को या पक्षियों को तिल मिला हुआ अनाज जरूर डालें। ऐसा तीन शनिवार करें या चार शनिवार करें मार्च में, बहुत अच्छा सवाब मिलेगा, बहुत अच्छा फल मिलेगा। तो दर्शकों, इन उपायों में से मकर राशि वाले जातक जो भी सुलभ लगे दो तीन उपाय ज़रूर करें, आपको लाभ मिलेगा। उम्मीद करता हूँ इस महीने के उपाय करने से आपको बेहतरीन लाभ हो और अगले महीने के बहुत सारे उपाय, बड़े ऑथेंटिक उपाय हम आपको पुनः बताएंगे। और शिवरात्रि, होलिका दहन, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए हम लेकर के आने वाले हैं। इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब यूट्यूब पर ज़रूर करिएगा, इन सब बातों को शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों के भी ये सब बातें काम आ सकें, उनके जीवन में लाभ हो सके। उम्मीद करता हूँ मकर राशि वाले जातक इन उपायों से लाभ अवश्य उठाएंगे।
हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे दर्शकों को इतनी बेहतरीन जानकारी देने के लिए धन्यवाद सर आपका।
नमस्कार।
तो मार्च मंथ के लिए मकर राशि के जातकों को क्या विशेष उपाय अपनाने हैं आपने जान लिया। इन उपायों को आप जरूर अपनाइएगा। बाकी अगर आप शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, व्यक्तिगत तौर पर उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, तो आप संस्थान में कांटेक्ट कर सकते हैं और पर्सनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। या वो लोग जो कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे हैं किसी न किसी रीजन से, तो ऐसे में वो कॉल अपॉइंटमेंट ले लें। आध्यात्मिक महापूजन से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए भी यही नंबर्स आपकी सहायता करेंगे। कांटेक्ट करने का समय रहेगा सुबह दस बजे से लेकर शाम के छह बजे के बीच में। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलने की दीजिए इजाजत। नमस्कार।
जिस वक्त मैं पहली बार गुरुजी से मिला, मुझे मिलते गुरुजी ने ये बताया कि आप यहाँ आए, बहुत अच्छा काम किया, नहीं तो आपको एक महीना बाद अस्पताल में भर्ती होना पड़ता। इन्होंने जो मुझे मंत्र दिया, आज उसकी बदौलत मैं आपके सामने खड़ा हूँ। गुरुजी की बदौलत, गुरुजी ने जो मंत्र दिया, मुझे अटैक तो आया, लेकिन मुझे दवाखाना जाने की पड़ने की जरूरत नहीं पड़ी।
28 फरवरी पटना, 14 मार्च मुंबई, 27 मार्च लुधियाना, 4 अप्रैल लखनऊ, 17 अप्रैल पटना, 26 अप्रैल जयपुर। अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं। अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें। संपर्क सूत्र nine two six eight three one nine seven four three, eight one three zero nine four eight seven zero three और nine five eight double two four eight zero two nine.
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।